गूड बॉर्निंग फ्रेंज, वेलकम टू वेधा गार्डन आज हम अपनी वेधा गार्डन में गर्मियों के लिए कौन से फ्लावर लगाने वाले हैं वो शेयर करेंगी जैसे कि आप देख रहे हैं मैं अपने गार्डन के लिए 11 तरह के सीड लगाने जारी हूं वैसे तो बहुत सारे सीड होते हैं पर मैं जहीं ग्रो करती हूँ एक तो सनफलार, कोस्मोस, गॉंफ्रीना, कैलियोपसिस, कोरियोपसिस, गिलाडिया, मौनिंग ग्लोरी, सिलियोम, जीनिया जीनिया में तो बहुती ही वाइड वराइटी है, मैं वाद में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ठी थूनिया और कोशिया जीनिया में के तो बहुत सारे जीनिया वाइट और जीनिया लीखुट इसके प्लान थोड़े छोटे होते हैं इसके प्लान तोड़े टोल होते हैं आप इस इनके इलावा विंका को भी grow कर सकते हैं और भी कई बालसम को grow कर सकते हैं पर आप अपने मौसम के हिसाब से करें क्योकि मैंने लास्ट एर बालसम gross किया था जब वो flowering पे आने वाला था तब इतनी जधा गर्मी पड़ी कि उसके पोदे चल गए इन में से भी मेरे ज़्यादा तर पोदे फ्लावरिंग स्टेज तक आते आते जल जाते हैं क्योंकि हमारे जहां बहुत ज़्यादा गर्मी होती है पर फिर भी मैं लगाना नहीं शोड़ती कि एक दो एक दो फ्लावर तो आई ही जाती है थैंक्यू फ्रेंड